हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल SR JAJORIYA पर स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे हैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेज, जिसमें आज का हमारा टॉपिक है simple, compound और complex. इन सेंटेंस को कैसे हम एक दूसरे में ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे। देखिए, ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है कि सेंटेंस की ग्रामेटिकल फॉर्म चेंज होती है, उसका सेंस, उसका मीनिंग चेंज नहीं होता है। बहुत ही simple कॉन्सेप्ट है, आप इसे समझने का प्रयास करें। एग्जाम में मात्र आप क्वेश्चन देखते ही इसका आंसर टिक कर दोगे। तो सबसे पहले हम देख लें कि simple, compound और complex sentence आखिर ये होते क्या है, किस बला का नाम है। तो simple sentence क्या है, जिसमें एक सब्जेक्ट हो और एक फाइनाइट वर्ब हो। जैसे ही बॉट ए लैपटॉप, यानी उसने एक लैपटॉप खरीदा। ही यहाँ सब्जेक्ट है, बॉट एक वर्ब है जो इस सब्जेक्ट की वर्ब है, इसे हम फाइनाइट वर्ब कहते हैं। क्लियर है? और यह एक पूरा मीनिंग दे रहा है, यानी ही बॉट ए लैपटॉप, उसने एक लैपटॉप खरीदा। अपने आप में पूर्ण सेंटेंस है, यानी पूरा मीनिंग दे रहा है। तो जिसमें एक सब्जेक्ट और एक फाइनाइट वर्ब हो और जो अपना पूरा मीनिंग दे, यानी पूर्ण अर्थ दे, और किसी दूसरे क्लॉज पर या सेंटेंस पर डिपेंड ना हो, तो उसे हम प्रिंसिपल क्लॉज, मेन क्लॉज या इंडिपेंडेंट क्लॉज कहते हैं, जो अपना पूर्ण अर्थ देती है। तो वही क्या है, simple sentence कहलाता है। दूसरा क्या है, compound sentence. देखिए, जिसमें दो या दो से अधिक प्रिंसिपल क्लॉज या जिसे हम कहें इंडिपेंडेंट क्लॉज हो, तो कम से कम दो प्रिंसिपल क्लॉज होनी चाहिए compound sentence के लिए। और ये जो दोनों compound sentence में जो दोनों प्रिंसिपल क्लॉज है, ये कोऑर्डिनेट कंजक्शन द्वारा जुड़ी हुई होती है, और ये दोनों प्रिंसिपल क्लॉज एक दूसरे पे डिपेंड नहीं होती, यानी ये भी इंडिपेंडेंट होती है, अपना पूर्ण अर्थ देती है अलग-अलग। जैसे शी इज इल, वह बीमार है, शी इज एब्सेंट, वह अनुपस्थित है। तो देखिए, ये भी एक पूर्ण सेंस दे रहा है, ये भी एक पूर्ण सेंस दे रहा है, लेकिन इनको जोड़ा गया है किससे, एक बीच में कंजक्शन है सो, जो कि एक कोऑर्डिनेट कंजक्शन है। तो कोऑर्डिनेट कंजक्शन से जुड़े होने के कारण हमें, हम इसे कोऑर्डिनेट क्लॉज भी कह सकते हैं। हालांकि है दोनों ही ये प्रिंसिपल क्लॉज, क्यों? क्योंकि इंडिपेंडेंट है और अपना पूर्ण अर्थ दे रही है, यानी किसी दूसरे पे डिपेंड नहीं है, इसलिए। अब नेक्स्ट आ जाइए complex sentence क्या होते हैं। देखिए, जिसमें एक प्रिंसिपल क्लॉज और कम से कम एक सबऑर्डिनेट क्लॉज हो। तो प्रिंसिपल क्लॉज तो एक होगी, लेकिन सबऑर्डिनेट क्लॉज एक या एक से अधिक भी हो सकती है।
जैसे as she was ill she was absent. अब आप इसे देखिए, एज she was ill, क्योंकि वह बीमार थी। अब ये एक पूर्ण अर्थ दे रहा है क्या? नहीं, ये इसके ऊपर डिपेंड है। शी वाज एब्सेंट, क्योंकि वह बीमार थी इसलिए अनुपस्थित थी। तो इसको अपना पूरा सेंस देने के लिए इसके ऊपर डिपेंड हुई, तो ये तो हो गया इंडिपेंडेंट, और ये क्या है, जिस डिपेंडेंट हो गए, जिसे हम सबॉर्डिनेट क्लॉज कहते हैं। और सबॉर्डिनेट क्लॉज हमेशा किसी सबॉर्डिनेट कंजक्शन से शुरू होगा। अब ये सबॉर्डिनेट कंजक्शन और ये कोऑर्डिनेट कंजक्शन क्या है, इनके बारे में मैं आपको अभी बताऊंगा। यहां तक आपको क्लियर हो जाना चाहिए। इस टॉपिक पर मैंने डिटेल में एक वीडियो भी बना रखा है, इससे पहले अपलोड किया था। यदि आपको यहाँ किसी प्रकार की दिक्कत है तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, यहाँ पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। अब ये देखिए आप, सबॉर्डिनेट कंजक्शन ये है जिनके द्वारा हम Compound Sentence बनाते हैं, और कोऑर्डिनेट कंजक्शन ये है जिनके द्वारा हम Complex Sentence बनाते हैं। तो ये F A N B O Y S, fan boys ये एक trick है। एफ का मतलब फॉर, इस तरह एंड, नॉर, बट और यट और सो। ज्यादातर हम इनका ही यूज करते हैं Compound Sentence बनाने के लिए, लेकिन ये कुछ और भी कंजक्शन हैं जो कोऑर्डिनेट कंजक्शन है, इनका भी यूज किया जाता है, और कुछ पेयर में है तो इनका भी हम यूज करते हैं। तो इसकी आप स्क्रीनशॉट या फोटो ले लें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आपको आगे भी काम आएंगे। चलिए अब शुरुआत करते हैं, हम ट्रांसफॉर्मेशन के मेन टॉपिक पर आते हैं। सबसे पहले हम एक Simple Sentence लेते हैं, फिर उसको हम Compound में और उसको Complex में हम ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे। देखिए, सीइंग ए टाइगर, यानी एक बाघ को देखकर या बाघ को देखकर, ही रैन अवे, वह भागा। यहाँ पे आप बताइए सब्जेक्ट क्या है, ही, और ये वर्ब है रैन अवे, क्लियर है। तो यहाँ पे एक सब्जेक्ट है और एक वर्ब है, इसलिए यह एक Simple Sentence है और अपना पूरा मीनिंग दे रहा है कि बाघ को देखकर वह भाग गया। अब ये क्या है, सीइंग ए टाइगर। देखिए ये, ये तो एक अतिरिक्त आइडिया दिया जा रहा है इसमें। अगर ये ऐसे होता ही रैन अवे वह भाग गया, तब भी ये कंप्लीट sentence था, लेकिन सीइंग ए टाइगर ये यहाँ एक एक्स्ट्रा आइडिया दिया हुआ है और इस तरह से आइडिया आपको दिए होंगे तभी आप Compound और Complex Sentence बना पाओगे। अब ये जो sentence है ना, ये देखिए प्रेजेंट पार्टिसिपल से शुरू हो रहा है, वर्ब में आईएनजी आ रहा है, यानी प्रेजेंट पार्टिसिपल है। इनके बारे में अलग से वीडियो मैंने अपलोड कर रखे हैं, आप देख सकते हैं कि प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होता है। अब सोचिए आपको इसे Compound Sentence में बदलना है, तो Compound Sentence में बदलने के लिए आपको दो प्रिंसिपल क्लॉज चाहिए जो एक दूसरे पे डिपेंड ना हो, यानी इंडिपेंडेंट हो, और एक आपको क्या चाहिए, कोऑर्डिनेट कंजक्शन, जिसके द्वारा वो जुड़े हुए हो। तो आप इसको ऐसे भी बना सकते हो ना कि सीइंग ए टाइगर, तो ही सा ए टाइगर, क्योंकि ही यहाँ सब्जेक्ट है इसलिए उसने एक टाइगर देखा, एंड से हम जोड़ दें ही रैन अवे, वह भाग गया। तो देखिए ही सा ए टाइगर यानी उसने एक टाइगर देखा और ही रैन अवे, वह भाग गया। देखिए दोनों जो है अपना अपना अर्थ दे रहे हैं, एक दूसरे पे कहीं भी डिपेंड नहीं, इसलिए इन्हें हम इंडिपेंडेंट क्लॉज कहते हैं। और ये जो है हम कंजक्शन तो लगाना ही पड़ेगा। जब हम Compound Sentence बनाए तो हमें सेंस के अकॉर्डिंग कोऑर्डिनेट कंजक्शन का यूज करना है। हमने एंड का किया कि ही सा ए टाइगर, उसने एक टाइगर देखा और ही रैन अवे यानी वह भाग गया। दोनों क्लॉज हमारी प्रिंसिपल हुई, लेकिन ये एक तरह से कोऑर्डिनेट कंजक्शन है, इसलिए हम इसे हम कोऑर्डिनेट क्लॉज भी कह सकते हैं। अब नेक्स्ट हम बनाए Complex. Complex बनाने के लिए क्या होगा, हमारे पास एक सबऑर्डिनेट कंजक्शन होनी चाहिए। चलिए हम यूज कर लेते हैं as soon as. As soon as he saw a tiger, जो ही जैसे ही उसने एक टाइगर देखा, ही रैन अवे यानी वह भाग गया। अब आप देखिए यहाँ पे as soon as he saw a tiger, जैसे उसने एक टाइगर देखा, क्या ये पूर्ण सेंस दे रहा है? नहीं। जैसे उसने एक टाइगर देखा तो क्या, तो आगे आप चले जाइए, ही रैन अवे यानी वह भाग गया। अब ये पूर्ण सेंस हुआ। तो ये जो सबऑर्डिनेट क्लॉज है ना, ये प्रिंसिपल क्लॉज पर डिपेंड होता है और सबऑर्डिनेट क्लॉज हमेशा किसी सबऑर्डिनेट कंजक्शन से शुरू होगा। तो जैसे उसने बाघ को देखा वह भाग गया। अब आप देखिए यहाँ जो तीनों sentence है इनकी ग्रामेटिकल फॉर्म अलग-अलग है, लेकिन आप इनका मीनिंग देखिए। बाघ को देखकर वह भाग गया, उसने एक बाघ देखा और वह भाग गया, जैसे ही उसने बाघ को देखा वह भाग गया। तीनों का एक ही सेंस है, एक ही मीनिंग निकल रहा है। इसे ही तो हम ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं कि बिना उसका मीनिंग चेंज हुए, यानी बिना उसका सेंस बदले हुए आपको सेंटेंस की स्ट्रक्चर बदलनी होती है, यानी कि सेंटेंस की ग्रामेटिकल फॉर्म को चेंज करना होता है। अब आप समझ गए होंगे, आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। इस प्रकार से हम इनको complex से compound और compound से आप simple और complex से simple भी बना सकते हो कि इस तरह से आपको सेंटेंस दिया होगा complex, तो आप किसी कोऑर्डिनेट कंजक्शन का यूज करके complex में, और यहाँ पे आप simple में जब बनाओगे तो simple में बनाने के लिए आपको या तो प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज करना है, या पास्ट पार्टिसिपल का यूज करना है, या परफेक्ट पार्टिसिपल का यूज करना है, या इन्फिनेटिव का यूज करना है, या फिर आपको कोई प्रीपोजिशन का यूज करना है जो कि एक फ्रेज के रूप में हो। इस प्रकार से आप इनको simple में बना सकते हो। नेक्स्ट चलिए, the having risen, sorry, the sun having risen the fog disappeared. सूर्य उगने पर कुहासा गायब हो गया। यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है? फॉग, और वर्ब देखिए डिसअपियर्ड। तो एक सब्जेक्ट है, एक वर्ब है, पूर्ण अर्थ दे रहा है। सूर्य उगने पर कुहासा फट गया, मतलब गायब हो गया। Simple sentence है। और ये क्या है? ये तो एक एक्स्ट्रा आइडिया है जो कि नॉमिनेट एब्सोल्यूट है, क्योंकि सब्जेक्ट हैविंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज हुई है। तो ये आप डिटेल में देख सकते हैं, इसके ऊपर अलग से वीडियो बना हुआ है। हम चेंज करेंगे इसे compound और complex में, कर दीजिए। देखिए कैसे आप कर सकते हो कि सूर्य उगने पे कुहासा गायब हो गया, तो आप यूँ कहो ना कि सूर्य उगा और कुहासा गायब हो गया, तो आप लिख सकते हो the sun rose and the fog disappeared, और इसको जोड़ दो आप कोऑर्डिनेट कंजक्शन से, ये जोड़ दिया, सूर्य उगा और कुहासा गायब हो गया। Complex में बनाइए इसमें आप कि कोई भी सबऑर्डिनेट कंजक्शन का यूज करके। The fog disappeared when the sun rose, यानी सूर्य उगते ही कुहासा गायब हो गया। तो जब सूर्य उगा कुहासा गायब हो गया, तो ये सबऑर्डिनेट कंजक्शन से शुरू हुआ, इसलिए सबऑर्डिनेट क्लॉज है। और अपने मीनिंग के लिए जब सूर्य उदय हुआ तो क्या आगे आपको इसका सहारा लेना पड़ेगा कि फॉग डिसअपियर हो गया। क्लियर है?
Next, we must eat to live, हमें जीने के लिए खाना चाहिए। तो देखिए सब्जेक्ट क्या है, वी, और वर्ब यहाँ मेन वर्ब ईट, एक सब्जेक्ट है वर्ब है, यानी कि ये हमारा एक simple sentence है। अब आप कहोगे कि ये भी तो वर्ब है लिव, नो, टू लिव यानी टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये एक इन्फिनेटिव है, ठीक है, जो वर्ब नहीं होती है। अब आप इसे Compound में चेंज कीजिए कोई भी कोऑर्डिनेट कंजक्शन का यूज करके, वी मस्ट ईट और वी कैन नॉट लिव, हमें खाना चाहिए नहीं तो हम जीवित नहीं रह सकते। तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट कंजक्शन हमने और का यूज किया। अब इसे बदल दे हम Complex में, तो आप ऐसे बना सकते हो, we must eat so that we can live, हमें खाना चाहिए ताकि हम जीवित रह सके। तो ये एक सबऑर्डिनेट कंजक्शन है, इसे जोड़ा गया है, इसलिए ये हमारी क्लॉज सबऑर्डिनेट क्लॉज कहलाएगी। नेक्स्ट एक और ले, in spite of his illness Ravi attended the meeting, उसकी बीमारी के बावजूद भी रवि मीटिंग में उपस्थित हुआ। एक सब्जेक्ट है रवि और एक वर्ब है अटेंड की, यहाँ सेकंड फॉर्म यूज हो रही है। क्लियर है? इसके अलावा और तो यहाँ अलग आइडिया दिया हुआ है। देखिए इन स्पाइट ऑफ है, इन यहाँ ये इस तरह से sentence हो सकता है, कोई फ्रेज यहाँ हो सकती है। बनाइए Compound में, Ravi was ill yet he attended the meeting, Ravi बीमार था फिर भी वह मीटिंग में उपस्थित हुआ। ये बन गया आपका Compound Sentence। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ कोऑर्डिनेट कंजक्शन का यूज किया इसलिए। Complex में बना सकते हो आप कोई भी सबऑर्डिनेट कंजक्शन का यूज करके इसके सेंस के अनुसार। तो रवि वाज इल, हालांकि यद्यपि रवि बीमार था, ही अटेंड द मीटिंग, यानी फिर भी उसने मीटिंग उप-, मीटिंग में उपस्थित हुआ। इस तरह से आप जो है ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं। अब आपके लिए यहाँ पे एक प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है, आप इनको पहचाने कि ये कौन सा sentence है, Simple है, Complex है या Compound है, और इनके द्वारा आप एक दूसरे से ट्रांसफॉर्मेशन भी बनाइए और मुझे कमेंट्स बॉक्स में लिख करके भेज दीजिए कि सर हमने ये टॉपिक सीख लिया है। फिर मैं कह रहा हूँ यदि आपको इसे डिटेल में देखना है तो एक अलग से वीडियो बना हुआ है, वो आपको डिस्क्रिप्शन में या इस वीडियो के सबसे आखिरी में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए आपका अपना चैनल SR JAJORIYA। धन्यवाद।